जय हिंद all of you, welcome to Super Sky Classes. आज आपको बहुत बड़े मुद्दे पे बात करने वाला हूं। जैसे मोस्टली बच्चों का यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा था, यहाँ ITBP की आपकी सफाई कर्मचारी की और जो जो ट्रेडमैन्स की वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें सफाई कर्मचारी है, कवलर है, आपका बार्बर है, ये जो वैकेंसी निकली हुई है आपकी, इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपकी ये आ रही है। जैसे 143 वैकेंसी है, ये सभी को पता है। तो प्रॉब्लम इसमें मोस्टली बच्चों की आ रही है, पेमेंट की प्रॉब्लम आ रही है कि वो पेमेंट कर रहे हैं और पेमेंट नहीं हो पा रहा है। कई बच्चों ने तो दोबारा तिबारा चार पांच बार पेमेंट कर दिया, उसके बावजूद भी पेमेंट फेल हो रहा है और उनका पेमेंट कट जा रहा है। ऐसी समस्या में और एक और प्रॉब्लम है, जो नए फॉर्म फिल कर रहे हैं उनके लिए फॉर्म का लॉगिन नहीं हो पा रहा है, ऐसी समस्या में। और आपके लिए जो ओटीआर कर रहे हैं, ओटीआर वाली प्रॉब्लम आ रही है, या फिर आप पहले से वहां पे ITBP का फॉर्म डाले हुए हैं और आप जब लॉगिन करने जाते हैं या न्यू रजिस्ट्रेशन करने जाते हैं तो आपको दिखाता है कि आपका ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्टर्ड है। तो ऐसी समस्याओं में आपका क्या-क्या समाधान हो सकते हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में पूरी चर्चा करने वाले हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से आज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस भर्ती की सारी की सारी जानकारी आपके लिए Super Sky Classes पे मिलती रहेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम एक एक प्रॉब्लम को लेकर के। तो सबसे पहले मैं बात करेंगे यहाँ पे पेमेंट प्रॉब्लम की, कि पेमेंट जो प्रॉब्लम है वो आपके सामने क्यों आ रही है, और ओटीआर प्रॉब्लम की बात करते हैं कि भाई ओटीआर जो प्रॉब्लम है आपकी वो कैसे सॉल्व होगी। तो सबसे पहला जो आपका कदम होता है वो ओटीआर का होता है। ओटीआर रजिस्ट्रेशन करते टाइम आपको मोस्टली ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका इंटरनेट ठीक होना चाहिए, और मोस्टली अगर संभव हो सके तो ये रात में करने की कोशिश करें, क्योंकि इसकी साइट जो है वो बहुत ज्यादा व्यस्त चल रही है अभी। ठीक है, बच्चे किस साइट पे ज्यादा ज्यादातर काम कर रहे हैं, या फिर हम बात करें जो पेमेंट की प्रॉब्लम आ रही है उसको बार-बार कर रहे हैं, बार-बार करने के बाद भी उनकी सॉल्व नहीं हो रही है, किस साइट से जाके सॉल्व होगी इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। आइए साइट पे चलते हैं हम लोग। ठीक है, तो सॉल्व करने की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले हमारे लिए चलना पड़ेगा साइट पे। सबसे पहले हम लोग चलते हैं साइट पे। तो यहाँ पे मैं गूगल पे आ जाता हूँ और गूगल पे आने के बाद मैं आपके सामने जो गूगल है यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है ITBP. क्या सर्च कर लेना है? ITBP. और आप सभी लोग इस वाली वेबसाइट पे आ जाते हैं, इस वाली वेबसाइट पे। ठीक है, यहाँ पे आप लोग सभी लोग आ जाते हैं। यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं कि यहाँ पे मोस्टली जो बच्चे हैं log in for the old recruitment, जो पुराने बच्चे हैं जो उनका पहले से मतलब फॉर्म फिल है, ITBP की किसी पहली साइड में डाला था, वो लोग यहां से आप रजिस्टर्ड करेंगे अपने आप को दोबारा से फॉर्म फिल करने के लिए। न्यू यूजर यहां जाएंगे। अगर यहां आपको प्रॉब्लम आ रही है देन आप क्या करेंगे, नया रजिस्ट्रेशन कर लें, दोबारा से फॉर्म फिल कर दें, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर चेंज कर दें, दोबारा फॉर्म फिल हो जाएगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। और ये काम रात के समय करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। ठीक है, लॉगिन वाले बच्चों के लिए क्या दिक्कत आ रही है, लॉगिन करते ही उनका लॉगिन नहीं होता है।
तो लॉगिन करने के लिए आप ज़्यादा परेशान ना हो, तो एक दिन का वेट करें और इसे रात में लॉगिन करके देखें, आराम से हो जाएगा। ओटीआर वाले में जब ईमेल आती है, ईमेल पे क्या प्रॉब्लम आती है, ईमेल पे सबसे पहले आपको स्पैम वाले कॉलम में जाना है और स्पैम वाले कॉलम में आपके लिए एक चीज दे रखी होती है, लुक एट सेफ। उस ईमेल को खोलने के लिए पहले उस लुक एट सेफ के लिए आपको क्लिक करना पड़ेगा। किस चीज को लिखा होता है, लुक एज सेफ, ठीक है। लुक एज सेफ पे क्लिक करने के बाद में वो ईमेल आपकी खुल जाएगी और ईमेल से आपके लिए ओटीआर पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो ये काम आप ईमेल में जाकर के स्पैम पे जाकर के कर सकते हैं, वहां पे ओटीआर करते टाइम ये प्रॉब्लम आती है। अब आपकी फीस कट गई है, बार बार आप इसके लिए परेशान हो रहे हैं, तो इसको आपको क्या करना है, ये आपकी ITBP की रिक्रूटमेंट की साइड है, आपको रिक्रूटमेंट की साइड पे नहीं रहना है। ITBP की दो साइड है, एक आपकी रिक्रूटमेंट की साइड है और दूसरी जो साइड है वो आपकी ITBP पुलिस की साइड है, ठीक है, वो जो कि ये है। इसमें क्या है, ITBP पुलिस आपकी जो साइड है यहाँ पे आपके लिए जाना है और यहाँ पे आपके लिए ये साइड आपके लिए बहुत अच्छे से दिखाई देगी। इस साइड में आपके लिए जाना है। इस साइड पे आपको करना क्या है, एक्चुअल में यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है राइट हैंड साइड में, रजिस्टर्ड ग्रीवेंस। ग्रीवेंस का मतलब होता है शिकायत, और यहाँ आप अपनी कोई भी शिकायत के लिए आराम से कर सकते हैं। सर्विंग फोर्स पर्सनल, यहाँ पे आपको नहीं करना है क्लिक, आपको यहाँ पे करना है। सिविलियंस पे आपके लिए क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगेगा, कैप्चा कोड जो लिखा हुआ है वो मांगेगा, सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद में आपकी क्या शिकायत है वो आप यहाँ पे रजिस्टर्ड करके आराम से दे सकते हैं। और उसके बाद में अगर आप इनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मैंने बताया ग्रीवेंस वाली साइड पे ना जा करके आप ITBP की रिक्वायरमेंट की साइड पे आ जाएंगे, तो कॉन्टैक्ट अस का ये दे रखा है। कॉन्टैक्ट अस में इनके लिए इनका नंबर दे रखा है, रिक्रूटमेंट हेल्पलाइन नंबर, इस पे आप कॉल कर सकते हैं। टाइमिंग दे रखी है साढ़े नौ बजे से सुबह के और शाम को साढ़े छह बजे तक आप कर सकते हैं। मंडे से फ्राइडे तक आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी आपका हॉलीडेज रहता है। ईमेल इन, इनकी इस साइड पे डाल सकते हैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो इस पे ईमेल भी कर सकते हैं, वहां पे ग्रीवेंस भी डाल सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है। आरटीआई डालनी होती है तो ये इनका सब सिस्टम दे रखा है। तो फिलहाल आरटीआई का कोई काम नहीं है, आपके लिए कांटेक्ट करना है तो कांटेक्ट की डिटेल आपके सामने मैंने दे दी है, ठीक है। तो ये सारी की सारी आपकी जो यहाँ से प्रॉब्लम है वो आराम से सॉल्व हो जाएंगी। इस पे आप कांटेक्ट कीजिएगा, जिस टाइम में बोल रखा है उसी टाइम में आप कांटेक्ट करें। उम्मीद करता हूं आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर सॉल्व नहीं होती है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि किस टाइप की प्रॉब्लम आपको और आ रही है, और उसके बाद में मैं उसके ऊपर एक समाधान निकालने के बाद में वीडियो ले आऊंगा। अभी आपको परेशान नहीं होना है, साइट बहुत बिजी चल रही है, आप मोस्टली काम अगर करना चाहें तो ये रात में कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।